चलिए मेरी बात को जरा ध्यान से सुनो Company Law and Practice New syllabus से, Old syllabus से Company Law के अंदर अभी जो chapter हमने start किया वो कौन सा chapter है? By Back of Securities ये न, एक बार chapter का नाम लीजे एक बार और एक बार और तीन बार नहीं बोलते हैं जरा बता ही, इस chapter में हम क्या-क्या पढ़ रहे हैं? पढ़ लिया? अब ध्यान से सुनते जाना, section कौन-कौन से हैं? Rule कौन सा? जैसा rule वैसा form number? form number का nomenclature क्या होगा? SH है न, चलिए अब ध्यान से सुनते रहो जो मैं बोल लो, एकदम शांती से. सबसे पहले, buyback क्या होता है तो तुम लोगों बताया था, बहुत ही आसान है, चुकि buyback of securities बोलते हैं, पर securities का मतलब यहां पर equity share है, क्या है? equity share, बताया था, preference share का भी buyback होता है, redemption के नाम से, bond का भी buyback होता है, redemption के नाम से, है न, सारी के सारी जतने भी securities हैं, है, सबका redemption होता है, सबका buyback होता है, पर buyback what किसके लिए जिनरली? equity share के लिए, किसके लिए? बाइबेक बहुत असान था, मैंने बताया था आप लोगो, buyback का मतलब खरीद ना, और उसके बाद लगा back, back कम अपना वापस खरेदना, तो वापस तो वही खरेदेगा जो बेचा होगा और बाद बाद बता ही, equity share का जन्म किसके पास होता है, company के पास company ने ही share बेचा, तो company ही यहाँ buyback करने जा रही है, simple सी बात जो बेचेगा वही तो वापस खरीदेगा, है न, तो कोई भी equity share, सबसे पहली बार life में किसने बेचा होगा, company ने, किसको बेचा होगा, shareholders को, तो buyback एक process है, buyback एक process है, जिसके अंदर company अपने shareholder के पास जाती है, उसको कहती है, जो share मैंने आपको बेचा था, वही share हम आपस वा buyback का offer price, जो कि company buyback में share छिन नहीं ले रही है, खरीद रही है, तो खरीदेगी तो वह offer price देगी कि हम इतने price में खरीदना चाहते हैं, अगर company का offer price shareholders को पसंद आता है, तो फिर shareholder company को share वापस करने के लिए तयार हो जाते है, company उस share का buyback करके फार के fake देती है, उससे shares कम हो जा company की liability कम हो जाती है, चुकि share capital company के लिए क्या होती है, liability, ठीक है, तो buyback एक process है, जिसके अंदर company अपने shareholder के पास वापस जाती है, उससो कहती है, जो share हमने तुमको बेचा था, वही हम तुमसे वापस खरीदने के ले तयार है, अगर तुम अपना share हमें देते हो, हम तुमें payment करेंगे, shares हमें वापस करो, हम फार के उसको फेक के अपना shares कम करेंगे, capital कम करेंगे, liability कम करेंगे, और ऐसे भी जो पैसा हम आपको pay कर रहे है, buyback के अंदर, वो पैसा idle ही परावा है, बिकारी परावा है, उसका भी हमारे पास को इस्तमाल नहीं है, तो तुमसे तुमारा ही share खडीद के, कम से कम उस पैसे का इस्तमाल भी हो जागा, वो पैसा shareholder के पास पहुंच जाएगा, और company का share कम हो जाएगा, share capital कम हो जाएगा, liability कम हो जाएगा, तो buyback एक win-win situation है, जिस मुझे से companies हमेशा buyback करती रहती है, आप लोगो practical example भी देता रहता हूँ मैं, आपको देखेंगे कि कौन-कौन सा buyback हो रहा है, लेकिन एक बार फिर से बोल देजिए चुका थी chapter की last class है, buyback क्या होता है, तो मेरे साथ साथ बोलना, buyback एक process है, जिसके अंदर company अपने shareholder के पास वापस जाती है, और offer करती है, कि जो share हमने आपको बेचा था, वही share हम आपस अगर shareholder company के offer price पर अगरी होता है, तो फिर उसके shares buyback कर लिये जाते है, shareholder को payment कर दिया जाता है, जिन shares का buyback हुआ, उनको far के fake दिया जाता है, उतने से shares कम हो जाता है, share capital कम हो जाता है, liability कम हो जाती है, आया समझ में, तो एक बार ज़रा, अब खुछ से बोल पाओ गए, बोलो, आया समय बोल दिया, बस इतना ही समझना था, और कुछ नहीं है, बाकी buyback chapter जो है, वो हम कुछ पार्ट में डिवाइड करके पर रहे हैं, क्योंकि बहुत ही जादा lengthy chapter है, पहला बहला जो पार्ट है वो इंट्रो, इंट्रो जो मैं करा चुका हूँ, अगर आपको याद हो, उसके बाद हमने स्टार्ट किया था, इसके बाद हमने स्टार्ट किया था, इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसी से जुराबा क्या था, practical questions जो हम कर चुके, मुझे लगता है तीन questions हमने किया था, एक solved था, दो unsolved था, याद है, तो ये भी हमारा हो चुका है, उसके बाद बताओ, case law आज हमें करना है, और बताओ, और सबसे भयंकर जो है वो है procedure, procedure, procedure तो वही बच्चा कर पाएगा जो शुरू से पढ़ रहा है, प्रोसीजर के अंदर भी अगर आपको यादो procedure for buyback में, listed company के लिए अलग है, और unlisted के लिए अलग है, लिश्टेट के लिए सेभी का regulation लगेगा, unlisted के लिए central government का rules लगेगा, ये procedure वहला बच्चों के साथ चले, जिनको सब कुछ आता है, चुकि प्रोसीजर में तो सारा law फिर से आएगा, तो law अगर रिवाइज्ट होगा तभी अब procedure समझ पाऊगा ने, तो प्रोसीजर नहीं समझ पाऊगा, है कि नहीं, चुकि प्रोसीजर लोग के अनुसारी तो चलेगा, illegal procedure फिर 70, फिर case loss, case loss के साथ कुछ miscellaneous चीज़े भी है, वो भी पढ़ेंगे, और उसके बाद मैं break करूँगा, break के बाद क्या start करेंगे, procedure, break से पहले सारी कहानी खतम कर लेता हूँ, break के बाद सिर्फ procedure, सिर्फ procedure ही चलता रहेगा, पूरा, तो चले शुरू करें, कहां से पढ़ है न, चलो heading बोलो जोड से, जो नहीं बोला बेपकूफ है, इसको short form में हम CRR बोलते हैं, चलो एक बाद और बोलो, 68 में थुरा वापस जाना पड़ेगा, अब जरा ध्यान से सुनो, इधर देखो, इधर देखो, आपको याद होगा, जब company buyback करती है, तो buyback करने के लिए उसको पैसे खर्च करने होते हैं, काफी पैसा खर्च होता है buyback में, तो company पैसा कहां से लाती है, company का source of fund for buyback, तीन इसको लगेगा, इस्पा में जाकर पैसा लेके आएंगे, इस्पा का मतलब security premium account, और third, यह न, यह तुम लोग को याद है, तो जब बताओ, buyback करने के लिए company कहां कहां से पैसा उठाती है, ठीक है, चलिए जी, एक example, live example देखने ही कोशिस करते हैं, जाते हैं, सेबी के website पे, देखते हैं, पिछले बार के मुकाबले, आज कुछ और बढ़ाएगे ने, तुम लोग पहले से बता है, बढ़ गया है, कुछ और buyback, से भी, ना, buyback, आगया, नहीं, वही चल ला न, ठीक है, यह देख लो, यह चल ला, चलो बताओ, कौन से company का उठाओ, यह सारी company का buyback चल जैसा तुम लोग बोलोगा, इसा करूँगा, हिंदुजा, हिंदुजा का नाम जानते हो, असोक लीलांड ट्रक, हिंदुजा है, ना, किसका देखोगे, यह वेल्समन है, अभी रामी है, सॉब्टल है, जगन है, टिप्स है, टिप्स, टिप्स का तो नाम सुने होगे, एक् अगर हम यह देखते हैं, तो आज हमारे प्रोसीजन में यही सबवर्ड है, यही, पहले प्लिक नाॉंसमेंट आता है, फिर DLO आता है, फिर लेटर आफ़र, उधा पराता चलूँगा, इधर मैच कराता चलूँगा, और थोड़ा लेट लोगे, तो और प्रोसेस हो चुका ह होगा, और दॉकमेंट दिखेगा, जैसे यह तो दिसमबर 20 को आ चुका ना, तो इसका तो भाइबे, खतम हो गया होगा, इसके सारे डॉकमेंट मौजूद है, तो सारे डॉकमेंट जिसका मौजूद है, वो देखो, चुकि अगर तुम इसका देखते हो, तो इसका तो कल, इसका पॉब्लिक अनॉंसमेंट और लेटर ऑफ रहा है, अभी ड्राफ्ट वर्ड हटा, नहीं है, मताब फाइनल अभी हुआ नहीं, सिब सेभी के पास है, जैसा बोलो तुम यह बोलो तो मैं ही कर लेता हूँ, चलो मैं ही कर लेता हूँ, तो स्पोर्ट किंग बला चलो यह बफ आद परपस आफ बाइबेक हैं, चलो मैथट कर रहा है है? तेंडर उफर यूज़ कर रहा है, आज हम पढ़ेंगे टेंडर मेथट पढ़ना आज हमें, कितने शेर का बाइबक कर रही है, पांच लाख 80,000 शेर का बाइबक कर रहा है, जिसका फेस वेलू दस रुपया है, लेकिन बाइबक का उफर प्राइस नौशो पचास, आब तुम लोग क्या करोगे अभी देखू जरा इस कंपनी का शेर प्राइस क्या चल लहा है 746 चल लहा है तो बताओ तो जल्दी से अगर आज मैं इस शेर खरीद लूँ अभी कि अभी किसी बच्चे के बाद पैसा हो सा हो डिमाट अकाउंट हो तो अगर वो खरीद ले माल लेजा अगर आप अभी शेर खरीद लें तो कितने आप खर देंगे और बाइबेक का ओफर प्राइस क्या है 950 है तो भाई 950 कितना का फाइदा हो जागा एक शेर पे 204 उपे का फाइदा है दो दिन पहले अगर देखते हैं तो साथ यह और साथ सो दो पे था अब देखो एक्चली शेर मार्केट में यही तो में है अब देखो मैं थोड़ा सा लूस कर गया अभी इस्टैबलिस्मेंट है हुआ अपना बहुत ही भयानक शांदार मैदा एतिहासी करांती का रही है आ और जो आये होंगे वो तो खुद ही डांस कर रहे थे है ना उसके चेकर में क्या हुआ कि जो अदानी का शेर का दाम अभी डाउन चल रहा है ना कुछ शेर मुझे खरीद लेना था मैंने खरीदा नहीं और फिर वापस बढ़ गया हुआ अगर अब मैं खरीदूंगा तो अ शेर मार्केट में यही काम चलता है जितना जल्दी डिसीजन में करेंगा अभी भी 204 रुपे का फाइदा है जैसे जैसे लोगों में यूस जाता जाएगा यह और बढ़ता जाएगा शेर का दाम क्यों बढ़ेगा चुकि ज्यादा ज्यादर लोग शेर कोईड़ना चाहें और एक शेर का दाम कितना कंपनी दे रही है? नौसो पचास बताओ इस कंपनी को कितना खर्चा हो जागा इस वाइबैक में रहने बहुत जादा नहीं है, आंसर बताओ पच्पन करोर दस लाग सुनो, पच्पन करोर अब दस लाग छोड़ो, मैं सिधा पच्पन करोर ले देता हूँ चलेगा, पच्पन करोर रुपया ये कंपनी कहां कहां से लाएगी? अब इनको क्लास समझ में नहीं आ पाएगा? अब नहीं समझ में आ पाएगा, क्लास आगे बढ़ गया चलेगे, पच्पन करोर रुपया कितना रुपया? पच्पन करोर, अब बताओ ये कंपनी पच्पन करोर रुपया कहां कहां से अरिंज करेगी? कंपनी कितना पैसा? freezer से उठाईगी, या बोलो security premium account से उठाईगी, या बोलो proceeds of an earlier issue कोई अगर earlier issue आयोगा तो प्रोवाइड वो एकुटी शेर का न हो. यदे है? कोई डिवेंचर का हो, बॉंड का हो, प्रेफरेंस शेर का हो, एकुटी शेर का बाइबैक तो एकुटी शेर का प्रोसीड सब अपने अर्लियर इश्यू होना नहीं चाहिए. तो ये 3 account से पैसा उठा सकती है company मान लो इतर देखो इस company के phrase house में 40 करोर रुपया है तो क्या company यूज कर सकती है इस company के security premium account में 10 करोर रुपया है क्या company यूज कर सकती है तो 40-50 and proceeds up in earlier issue से company को कितना उठाना है 5 करोर अब बताइए जरूरी कि इतने इतने पैसे ही थे, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम्पणी इतना इतना उठा रही है कितना पैसा निकाल ली फिली जब से? S.P.A. से कितना निकाल ली? और प्रोसीड सब बने अर्लियर इश्यू से? ठीक है? कंपणी का अपना हो गया आरेंजमेंट? आप कम्णी अराम से क्या घर सकती है? बारवा बैक अब जो सेक्शन69 पर मैं आया हूँ सेक्शन69 पर आ रहा हो ना? Section 69 का कहना है कि जितना पैसा आपने जर्द पढ़िए तो 69 को जर्द देखिए तो फ्रस चेर बगल में कर लो चेर बगल में कर लो उसमें क्या लिखा कहा कहा से कमनी पैसा उठाई है देखो तो Free Reserves और Security Premium Account ये लिखा है जितना पैसा उसने उठाया है कहा से Free Reserves और Security Premium Account अच्चली Security Premium Account भी Section के लिए Free Reserves ही माना जा रहा है तो Free Reserves जितना पैसा आपने कहा से उठाया Free Reserves, Security Premium Account is treated like Free Reserves अब ध्यान से सुनिए उतने पैसे का आपको एक Account क्रेट करना पर एगा जिसका नाम होगा CRR अब सुनिए पहले ध्यान से सुनना तो जल्दी बताओ, हमने Free Jam से कितना निकाला? SPA से कितना निकाला? तो 40 प्लस 10 कितना हुआ? तो सुनो, 50 करोर रुपे का तुमें एक Account क्रेट करना पर एगा जिसका नाम होगा CRR तो 50 करोर रुपे कहां ट्रांफ़र करना पर एगा? CRR, Capital Redemption Reserves यह Section कहता है अब बात ही आती है कि Sir, इसके पिछे रिजिनिंग क्या है? बात सुनो, अब ध्यान से सुनिए, पहले Section सुनो, पहले Section सुनो, पहले Section 69 का कहना है Buy Back के Purpose में, जितना पैसा आपने कहां से निकाला? Fray Jam से निकाला या Security Premium Account से निकाला? हमने कितना निकाला था है इसमें? पचास करोर, 40-10 पचास तो पचास करोर रुपया के नाम से एक अकाउंट खुलेगा, जिस अकाउंट का नाम होगा CRR और उसमें आपको इस पचास करोर रुपया डालना पड़ेगा अब देखिए, अब कुछ लोग क्या कहेंगे, पहले इस चार्ट को उतार लीजिए आप Section 69 के सामने एकदम लाइफ केस है यह एकदम लाइफ केस है ना कौन से कमपनी का देखा नहीं है Sports King का देखा ना थोड़े speed में कर लीजेगा, इसको हम बोलते है Total consideration क्या बोलते है Total buyback consideration Company अगर buyback करेगी तो उसमें कितना consideration पे करेगी शेरोल्डर को 55 करोर Total buyback consideration is 55 करोर और यह अरेंज किया जारा तीन अकाउंट से, free jump से निकाला जारा 40 करोर SBA से निकाला जारा 10 करोर Proceeds of an earlier issue से निकाला जारा 5 करोर पर CRR आपको कितने का बनाना से 50 करोगा क्यों क्यों कि जितना पैसा आपने कहां से उठाया Free jump और SBA सिब उतना ही का CRR करेट करना पड़ता है Proceeds of an earlier issue वाले का कोई मतलब नहीं ठीक है? याद रहेगा? थोड़ा जल्दी से उतार लो फिर मैं बताता हूं यह section 69 का example है तो this company had to create a CRR of Rs. 50 crore 50 crore क्यों? 50 crore is a combination of what? Free jump plus SBA याद रहेगा तम simple है तो जब भी company secretary बनना और अपने company में buyback करना तो buyback के पैसे को arrange करते बग जितना पैसा free jump से निकालना या SBA से निकालना उतने पैसे का तुरूंत क्या create कर देना? CRR create कर देना जिससे कि balance sheet आपका क्या रहे? Balance रहे अब मैं तुम्हें बताऊंगा कुछ बच्चे बोलेंगे अब उसका जबाब मैं दे देता हूं यह कर लिया तुम लोगोंने? चलो अब को बच्चा बोलेगा कि sir अगर आप यहां कहते हैं कि सब जितना पैसा आपने निकाला free jobs और SPA से उतने का एक और account create करना पड़ेगा और उसमें इतना पैसा डालना पड़ेगा यह buyback में तो ज्यादा खर्चा हो जागा कमपनी का मैं बतारों कैसे 55 करोर रुपया तो कमपनी शेयर होल्डर को देगी प्लस आप बोलने हैं जितना पैसा उठाओगे कहां से free jobs और SPA से उतना पैसा तुम्हें CRR में भी डालना पड़ेगा तो 55 करोर कर दिया buyback में खर्च और इतना पैसा डाल दिया CRR में तो कमपनी ने इसका मतलब कितना हो गया यह तो 105 करोड होगा तब जागी कमपनी buyback कर पाईगी तो कासा जितना पैसा free jobs से निकाला जितना SPA से निकाला उतना डाल रही है CRR में तो पर निकाला क्यों बात समझ में आ रहा है आप बात नहीं समझ पाने जो मैं बोलना चाहरा हूं यह अजीब बात है कि नहीं बात है आप बोलने कि जितना पैसा आपने कहां से निकाला free jobs से और SPA से उतना ही पैसे का एक अजीब बात नहीं बात नहीं चल रहा है एक बात बताई कहा रहा है जितना पैसा तुम निकालो कि for the purpose of buyback तो buyback में हम खर्च करने के लिए निकाले है buyback में shareholder को देने के लिए निकाले है आप करें उतना ही पैसा CRR में डालो तो फिर हम निकाले क्यों भाई यह अजीब बात नहीं है तो आप समझो कहानी actually यह जो CRR है यह real account नहीं है यह fictitious है इसमें सच में पैसा नहीं जाता है यह सिब entry है सिब क्या है? entry है तो पहले यह समझ में आ गया तो यह जो CRR है लिख लो एक वड़ होता है, congressional थो पैसा हो और यह real account में सच में होता है अरे,real account में सच में होता है लेकिन जो fictitious होता है उतने पैसा होता है क्या fictitious होतफु लोग क्या बोलते थे,वह नॉमिनल बोलते थे जिसे पैसा नहीं डालते थे अरे एक सच में पैसा होता है, लेगिं में उत मैं होता है. उतंक पैसा होता है? इसको चौछ क्या बोलते हो चोह कोय आजे पॉलते हैं? के यह बमीनय का मतलब होता है जूटा है जो शाचमें exist ना करें तो यह fictitious है, fictitious का मतलब इसमें सच में पैसा डाला नहीं जाएगा, सच में पैसा डाला जागा तो निकाले क्यों फेद, नहीं समझे, ठीक है, चली, अब ज़रा ध्यान से सुनेगा, तो यह बात समझ में आ गया आपको, अब एक बाह बताएगे, जो CRR नाम से ल ज़रूरत नहीं है, अब मैं एक्जामपल देखो यहां लिखा है, यहां से अलग कर दो, यहां लिखा है CRR, में भी अपलाइड, अपलाइड का मतलब यूज लिखो, इसलिए लाइन बालाइन पढ़ना बहुत ज़रूरी है, अपलाइड का मतलब यूज, यह सिभ यूज ह तो पाएगा only in bonus issue, और तुमको याद होगा, bonus issue जो होता है, उसमें पैसा involved नहीं होता है, चुकि वहाँ share मुफ्त में दिये जाता है, तो ऐसे account का इस्तमाल जिसमें पैसा नहीं है, ऐसे जगह करवाया है, जहां पैसे की जरूरत नहीं है, क्लिए रेकनी, क्लिए पहले बता तो कैसे इस्तमाल होगा, तो ऐसे account का इस्तमाल जिसमें पैसा नहीं है, उस जगह पे इस्तमाल कराया गया, जहां पैसे की जरूरत नहीं है, क्लिए है, तो कभी bonus issue होगा, तो CRR को write-off कर देना उससे, किसे bonus issue से, CRR खतम हो जाएगा, बनाना इसलिए होता है, ज़्यादा तर आप accounts की जो teacher होगे न, जो accounts पराते है, प्रॉपर accounts, उनसे आप पुछेगा, वो आपको detail में बताएंगे, ये balance sheet को tally करने के लिए होता है, क्यों कभी कभी क्या होता है, जितना आप buyback नहीं करते हैं, उससे ज़्यादा पैसा निकल जाता है, buyback में, च्योंकि buyback में share तो down ह होता है face value से, और पैसा निकल जाता है market value बर, तो तुमारा जो free reserves वाला side है वो हिल जाता है, तो इसलिए उसको maintain कर निकले करते हैं, ख्यार वो detail में आपको accounts की teacher समझाएंगे, section 69 दो बाते कहता है, मैं रटवा दे रहा हूं सबको, समझा चुका हूँ, अदा गंडे से समझा section 69 का कहना है, जितना पैसा buyback में आप निकाल लेंगे free reserve से, और SPA से, उतनी ही पैसे का आपको क्या create करना है, एक account जिसका नाम क्या होगा, CRR, और मैं अपने तरफ से जोड दिया, CRR, real account, नहीं है, इसमें सच में पैसा डाला नहीं जाएगा, अब दूसरी line बता रहा हूँ अब सच में पैसा है नहीं, तो इसमाल ऐसे जगा करोगे जहाँ पैसे की जरूरत नहीं हो, तो पैसे की जरूरत कहां नहीं होती है, bonus issue में, चुकि bonus issue में share smooth में दिये जाते हैं, तो वहाँ पैसे का को involvement होता ही नहीं है, तो CRR का बस एक इसमाल है, that is bonus issue, bonus issue जब होगा company में, तो उसी में इसमाल दिखा के सो write-off कर देना, account को खतम कर देना, clear है का याद रहेगा, बस इतना ही कहा नहीं था, section 69 खतम, अब हमारे section number 70 पे, आजो heading बो, जिन बच्चों की first class है, उनको कम सिस्टी नाइन, 70 यह सब तो समझ में आएगा, उतना समझ में आही रहा है, 70 बो, heading, देखो बच्ची नहीं बोल रहे हैं, देखो, बो, सबसे कोने में जो लेट आई था, नहीं बोली, मैंने देखा उसका, बोल दिया, टेक है, 70 में तुम fall कर गए, तो तुम buyback नहीं कर पा हुए, ठीक है, तो कुछ companies ऐसी है, जिनको मना किया गया है, क्या करने से, buyback करने से, हैना, section number 70, याद रहेगा, चलो आजाओ, अब देखो, इसका language देखोगे, तो शुरू से negative किया हुए, no, अरे शुरू से negative है, no company का मतलब यह negative list है, क्या है, negative list है, prohibited list है, मतलब यह companies buyback नहीं कर पाएंगे, अब देखिए, कौन-कौन से companies है, कोई भी company, अपनी subsidiary company के थुरू buyback नहीं कर सकती, अब इसका क्या मतलब है सो सुनी, इधर देख, इधर देख, इधर देख, इधर देख, बाइबैक कहने का मतलब यह होता है, कि जहां से share चला वहीं वापस आए, तब नहीं हुआ back, तब नहीं हुआ back हुआ यार, अज़े तुम घर से आज coaching आये हो, अग coaching से मालूम चला चुकि week चला आया कुछ, coaching से तुम किसी और के साथ हो के हम दो हमारे पता नहीं क्या होंगे, सुने, कहीं और निकल गए, तो buyback माना जाएगा, क्यों गयावा ही माना जाएगा घर के हिसाब से, तो back तब होगे ज़े तुम घर से चले और घर ही वापस लोटे, सही बोला हूं कि नहीं बोला हूं, तो यहां पर company ने share बेचा, तो company के पास share वापस आएगा तब नहीं buyback माना जाएगा, अज़े कमनी ऐसे अबला हूं, ज़े मेरे shareholider है एज़े, तो यह से ब्सभी आएगा, तो पहसे का पहुंचा ये important है, तो यह वापस तका हम नहीं समझ में आया, मैंने दिया इनको, इनों ने दिया इनको, अड़ी मैंने इनको दिया, यह मुझे वापस देखते तब नो भाइबेक होता है, तो सबसेरी कंपनी के थुरू भाइबेक चलेगा, नहीं, भाइबेक का मतलब आप से शेर गया, आपके पास ही वापस आना च यह समझ में आगये, आगए, इनवेश्टमेंट कंपनी के थुरू भाइबेक नहीं चलेगा, इनवेश्टमेंट कंपनी का मतलब, फिर वही औIGज़ामपल, सेम एउपल, तुम मेरा शेर मेरे इनवेश्टमेंट कंपनी को देता हो, पे मैं करता हूं, यह सब चलने वाणा नहीं, buyback का simple सा English है भाई, English का Hindi, जहाँ चला वहीं वापस है, तब बैकवर्ड चलेगा, तो सुनो, दो हो गया, कोई भी कंपनी अपने subsidiary के थुरू buyback नहीं कर सकती, कोई भी कंपनी अपने investment company के थुरू buyback नहीं कर सकती, याद रहेगा, चले जी, third number पे, अब देखो एक company, जब आप buyback करते हैं, तो दुनिया को क्या impression देते हैं, तुमारे पास बहुत पैसा है, लुटा आ रहा है पैसा, है ना, लुटा ही रहा है ना, अब इस company को नहीं देख रहे हो, जो company अभी हमने देखा, कौन स पास है और इसकी जरूरत तुम्हें नहीं है, तभी तो तुम उसी पैसे से share ख़ीत के फार के फेक रहे हो share, share फार के फेकना में डिटी थोड़ी है, यह तो अपनी मर्जी से कर रहे हो, पैसा लुटा रहे हो, अरे भाई, जो तुमारी liability है पहले उसको pay off करो ना, सही बोलन अगर मैं Corona का period हटा दूं 3 साल और Saturday Sunday हटा दूं, है न, मुझे आज सक याद है जब मैं Delhi आया, तो उस समय में परस flat नहीं था, तुम लोग को मेरे बारे में बहुत कम मालूम है, जिस office में मैं रहता था, जिस office में मेरा coaching था, उस office के एक रूम में मैं रहता भी था, रेंट प सब्सक्राइब कर दिया, तो मैं जल्दी से gate खोल के जहारू मार के अपने office का, खुद से अपने room में चला जाता था, कि कोई बच्चा अगर आये सुबह सुबह तो इसको मैं जहारू मारते बाद न दिखूँ, एक बार क्या हुआ, मैं थोड़ा लेट उठा, अब लेट उ सारे साथ बजे क्लास होती थी, अब मैं क्या करूँ, मैं दस मिनट पहले चुप चाप खरा रहा, कि बच्चा वापस जाए नीचे, वह वापस गया, गेट खुल के बहग के अंदर आ गया, तब वह जो वापस आए तो सो गेट खुला हुआ मिला, फिर मैं तयार हुआ रहो तो मैंने एक कार खरीदना चाहा, मेरे पापा ने ऐसा बात बोला, मुझे इतना बुड़ा लगा, उन्होंने फोन पर घर तो है नहीं, तुम्हारे पास कार खरीद रहे हो, मुझे ये बात बहुत, आप समझे रहे हो, आप अगर उस समय एज में ऐसा लगी आपको क्या दि तुम और बुरा लगता है तुम और आपको फोन करके बोले कि तुम बेवकूफ हो क्या है, तुम पापा बोल रहे थे, घर तो रहने के लिए है नहीं, कार खरीद रहे हो, रखो कहा कार, मुझे बहुत बुरा लगा, लेकिन आज मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, पहले घर चाहिए एक ही रूम का क्यों नहीं, पहले अपना घर होना चाहिए, उसके बाद ये सारी चीजे होनी चाहिए, सही बोलना हूं कि नहीं बोलना हूं? दिख उस समय में तुमारे एज का था खून-गरम, पापा बोले इधर से खून-उबाल मार रहा है, इधर से खून-बाल बाबा की बाते बुड़ी लग रही है इन सब एज में जादा इजद कर जाता है लोगोगा जिए इजद है नहीं वो क्या बोलते हो तुम लोग लेंगे रखिश होना भी तुम लोगा बैलेंशेट बना दूओ लेडी टैलिट है 0 by 0 तुम्हारे नाम का बैलेंशीट तो जीरो जीरो ही हो अभी जो भी माता पिटा का है ना लेखिन लेखिन तुम्हारा अगर चेक हो तो आसमान छूड़ा है और हम लोग देखिए एतना बैलेंशीट मजबूत बनाने के बापजूद अब जिस पेड़ पौदे पर फल लग जा बहुत हो को लगता होगा उनके माताव इतना टॉंट मारता है उनका टॉंट भी प्यार होता है और सीख होता है हम उस समझ नहीं समझ नहीं पाते हैं बाद में समझ में आता है अब देखिए कंपनी क्या कर रही है देखो इह कंपनी बाइब करना चाहती है क्या इंपरेशन बताईए, मतलब जो तुम्हारी mandatory liability है वो तो तुम पूरा नहीं कर रहे है, और यहाँ पैसा उरा रहे है, अगला, और सुनिए, debenture का redemption होना था, नहीं किये, preference share सा क्या करना था, redemption नहीं किये, redemption बढ़ दोनों के लिए, किसके लिए debenture और preference shares, ठीक, तो deposit के उपर दो वर्ड ब नहीं किया, preference shares का redemption होना था, नहीं किया, अब बताई, यह सब गलत काम को हो रहा है कि नहीं हो रहा है, अगला, shareholder को dividend देना था, तुमने dividend, declare होने के बापजूद नहीं दिया, तुमने loan लिया था bank से, उसका क्या करना था, repayment, उसके उपर क्या पे करना था, interest, अब बताई, liability पर default किये वे हो, और यहां पैसा उड़ा रहा हो, अरे पहले इन सब को बुरा करो ने, अरे यह सब में कोई गुस्सा हो गया, तुमारा winding up करा देगा, अचा नहीं करा देगा, अचा बैंक का तुम पैसा वापस नहीं कर रहो, बैंक का तुम interest नहीं दे रहो लोन पे, क्या bank creditor नहीं है तुमारा, creditor winding up a petition नहीं लगा देगा, यहां मौत हो जाए कि तुमारी यहां पैसा उड़ा रहा हो तुम, हैं, जले इनका पैसा वापस करो, उसके बाइबैक होगा, यह मैंनी, section 70 बोला है, कौन बोला है, 70, तो ऐसी defaults अगर company में दिखाई दे रही है, तो उस company को buyback करने नहीं दिया जाए, क्या कहा जाएगा, जो 55 करोर रुपया buyback में खर्च कर रहे हो, जिसकी जरूरत नहीं है, तुम shareholder का पैसा वापस करने की जरूरत नहीं होती, आप चाहो तो winding up में दो, लेकिन यह सब तो तुमको देना बनता है, तो उस 55 करोर को यहां divert करो, औ अपना balance sheet clean करो, आई liabilities को खतम करो, तभी बोलना के नहीं बोलना पहले बताई आप, तो यहां तो कौन-कौन से company को buyback करने से मना किया कि तीन company, पहला इधर दिखो, अपने subsidy कमने के थूरू buyback नहीं कर सकते, अपने investment कमने के थूरू buyback नहीं कर सकते, और अगर अगर अपने share से उसका redemption नहीं किया, equity shareholder उसको dividend नहीं दिया, bank financial institution से loan लिया, उसको repayment नहीं किया, उसका interest नहीं दिया, यह सारे कौन से default है, monetary default, अगर monetary default subsist कर रहा है, तो आपको फिर buyback करने नहीं दिया जाएगा, अब हो कहा जाएगा, आप इन पर पहले ध्यान दो, buyback बाद में करना, ठ यह सारी गलतियां हुई है, यह जो third number बला है, monetary default, पर यह हुई थी, और उस गलतियों को ठीक हुई, कि यह भी तीन साल गुजड़ चुके है, तो क्या फिर अब allowed हो जाएगा, जैसे यहां दोका लिखावा है, इसी का rider है, rider का मतलब exception, इसी का rider है, ऐसे टिक मारू, इसलिए बुक होना बहुत जरूरी है, बुक आ चुकी है, मालू मैंना, new syllabus, old syllabus, सबकी बुक आ चुकी है, आपर reception पर जाकर लेलना, जिनको नहीं मिला, तुम लोगों भेजा तो था मैने, बुक आ चुकी है, बुक मिल गई है न सबको, ने तो इस ब्रेक में जाकर लेकर चले आना आये, अच्छा सुनो, ये सारी की सारी defaults होई थी, पर इसको हम remedy कर दिये, remedy का मतलब? ठीक कर दिये, और ठीक किये वे तीन साल गुजर चुके हैं, तो अच्छा गलती हुए वे तीन साल गुजर चुके हैं, या गलती को ठीक किये वे तीन साल गुजर चुके हैं, तो तीन स है न अब ऐसा ऐसा आता ही है कि क्या बताऊ में तुम्हें अब ऐसे से यह यह आ रहे हैं पूरा लंबा बोले हैं 2023 सचा है 2023 में तो हम 2023 में हैं अचा सुनो यहां पर बाइबेक करना चाहते हैं हमसे 2005 में गल्थी हुई थी और इसको 2009 में हमने ठीक कर दिया थी अब बोलो ठीक किये वे कंशल गुजर चुका है ? बहुत यादा 3 साल थी है गल्थी से तीन साल मत गिनना, गटेड किये वे से तीन साल गिनना अगर 3 साल गुजर चुके हैं तो अच्छा 2023 में बाइबक करने जा रहे हैं, गलती हुई थी 2005 में पर उसको ठीक किया गया है 2021 में, क्यों? क्योंकि अभी तीन साल गुजरे नहीं है, मतलब इसका मतलब गलती को ठीक करने के बाद भी उस गलती का जो पाप है, वो आपके सर पर तीन साल तक रहता है, तीन साल के पाद ही आप लाउड हो पाएंगे, याद रहेगा? चलेजी, और भी है, आजाओ, याद अगना चार सेक्षन का नाम ले रहा हूँ, अगर इस चार सेक्षन का डिफॉल्ट हुआ है, तो भी आप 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 आपक नहीं कर सकते, सेक्षन 92, 123, 127, 129, क्या बुले, क्या बुले 92, 123, 127, 129, बुलो दो, थोड़ा इमोशन में बोला करो, कुछ बच्चा तो एतना मतलब जिंदगी से दुखी है, 92, 123, 127, 129, सेक्षन 92, 123, 127, 129, कितनी दुखी हो तुम, क्या हो गया तुमको, बुलो, बुलो तुम, सेक्षन 92, 123, 127, 129, 129, बुलो, जो नहीं बोला है न, एक अच्छा गाना चल रहा है, उसको खो देगा हो, सेक्षन 92, 123, 127, 129, बुलो तुम, सेक्षन 92, 123, 127, 129, क्या बात है, यो, यो, एक बार सारी लोग दम से जोड से बोलो तो, सेक्षन 92, 123, 127, 129, यो, अगर ऐसे कर दियो कहें, पहला बच्चा ऐसा देखा, CS में जो खोशो के लिख़ा है, अचली ये चार सेक्षन तुम्हें याद हो गएंगा, मुझे लगता है, सेक्षन 92, 123, 127, 129, याद हो गया, अब सुने आप, अब इन चारो सेक्षन की अपने अपने चाप्टर्स हैं, अब इन चारो सेक्षन की अपने अपने चाप्टर्स हैं, अब इन चारो सेक्षन की अपने अपने चाप्टर्स हैं, अब इन चारो सेक्षन की अपने अपने चाप्टर्स होंगे, 1, 2, 3, declaration of dividend, इसमें भी company secretary का ही sign है, section 1, 2, 7, punishment to failure to distribute dividend, dividend declare करने के पाद dividend अगर distribute ना हो, तो इसके लिए company secretary को भी बहुत बार जिल जाना पड़ सकता है, 1, 2, 9, balance sheet, profit loss account, बच्पन से जाने हो, CS के sign की मिना वो valid माना नहीं जाता है, तो यह चार section है, इसी अलग-अलग chapters है, जब उस chapters में जाएंगे तब हम पड़ेंगे, अभी section का number एक बार फिर से बोलिए और आगे बढ़ते हैं, जहां घर पहुँचे, बेटा क्या पढ़े, ममी, section 92, 123, 127, 129, एक थपत्राक से, हिरो बन रहा है, हिरो बन रहा है, हिरो बन रहा है, है, चले, तो मुझे 70 पूरा याद हो गए, अब मैं बता हूँ, कोई company अपने subsidy की थुरू buyback नहीं कर सकती, कोई company अपने investment company की थुरू buyback नहीं कर सकती, किसी company में अगर monetary default हुए वे हैं, तो buyback नहीं कर सकती, बशरते monetary default को remedit किये वे, अगर 3 साल गुजर चुके हैं, तो company फिर buyback कर सकती है, बाकि अगर 4 section का आपने contravention किया है, तो आप buyback नहीं कर सकते, section 92, 123, 127, 129, याद रहेगा, मतब ये 4 section जादा याद हो गया, 70 तो नहीं भूल गये तुम लोग, ये बाते काह लिखी गई है, 70 में, अच्छा कौन बच्चा पूरा 70 बता देगा, section 70 बता दोगे, देखिए मैंने 2 section अभी करा हैं, 69 and 70, अगर कोई बच्चा ये दोनों section आपको मालूम है, इस्टेबलिस्मेंट अपलक्ष में, मैं 60 बच्चे को गिफ्ट दे रहा हूँ, 60 बच्चे को, उसमें से आपको बच्चे को आज गिफ्ट मिलेगा, बड़ा सखिफ हाथ में आरा, क्या करूँ, नहीं छोटा बड़ा सखिफ ना गया, क्या करूँ, जल्दी से स्टार्ट हो जाई है, सेक्शन 69, 70 बच्चा बताएगा उसको यह गिफ्ट मिलेगा, कोई बात ने, कोई बात ने, मैं किसी से पूछूँगा, मैं जादा तर टार्गेट पूसको रखा हूँ जो आज लेट आया है, और जिनकी फर्स्ट क्लास, अभी, अभी, किसी और को आज मिलेगा मौका, देखो क्या होता है, तुम करो क्या पता, तुम को उठा लो, देखता हूँ, देखता हूँ, कि देखता हूँ, देखता हूँ, देखा दो फेस-टो फेस वाले को, तुम मेह दम, चुकि तुम होसिंगाम झाल झाल वंशी का नाम है न तुम्हारा CHWT में ही पढ़ती थी न तुम ये बच्ची मेरा इंटर्व्यू ली थी CHWT में इसलिए मुझे इसका नाम याद रहता है वंशी का और इसकी एक दोस और थी दिव्या काहा है नहीं आई ये तुम्हें दोनों को मिला की कोश्चन पूछता और जॉइंट गिव्ट देता लेकिन ये क्रांती काड़ी कदम नहीं हो पाएगा लगड़ा है चलो 69-70 पूरा बताओ वंशी का आएग आएट सिस्ट्व और बताओ एक सेंड रूखो Actually एक बात ध्यान देना तुम लोग, अभी तुम लोग का कॉपी चेक कर रहा था, अभी टेस्ट लिया था न मैंने, ये इसका final result declaration है Friday को, Friday को एक बजे, का हम सब भाग जाएंगे, हम नहीं आएंगे क्लास में, उस दिन रिजल बताऊंगा जो टेस्ट लिया था मैंने, उसमें ऐसे लिखा था, आप तो जानते हैं कि M.C.A. में पहले बहुत ज़्यादा प्रॉब्म, अडे भाई, टीचर कुछ भी समझाने के लिए सौ कहानिया बोलता है, आपको सौ कहानी एक्जाम में थुरी लिखना है, नहीं, अब जैसे ये अभी मुझे समझाने लगी, कि देख में कभी भी समझाने मत लगी है, कॉपी चेक करने वाला से भी ये जानना चाहता है कि आपको लीगल प्रोविजन मालूम है या नहीं, तो उस बच्चे ने पूरा मुझे समझा दिया, ऐसा ऐसा बात लिखा, लगा मेरे दादा जी का कॉपी चेक कर रहा हूं, इसमें आप बच्चों को क्या होता है, उसको साटिस्फेक्शन होता है, आपने पूरा लिखा है, पर रिजल्ट आता है, कमनी लॉग, 13 marks, SBC 5 marks, उसको लगता है यही तो जुआ है, निदेश को मार जासा है, सबसे बड़ा जुआ रही है, ऐसा नहीं, आप आप लिखे हैं, पर आपने वो नहीं लिखा जो उसको चाहिए, आप समझे उसको ब्चाहिए जो बुक में लिखा हूँ है, तो बुक में लिखा, उसको समझ भाने के लिए मैं कहानी बनाता हूँ, अन् तुम में बताऊ को far화 का और का सुत है को लिखे हैं, आप तो जानते हैं क का ah ? उस्ता हम क्यों से मत कीजिए इनकों से भी बोलना था कि इस सर जब भी पैसा निकालेंगे फ्रेजब से इस पीए से उतना पैसा हम CRR में डालेंगे CRR का बस एक जगा इस्तेमाल है बोनस निश्यू इतना बोल के छोड़ देना था ठीक है इसी तरीके से सेक्शन नंबर 70 बताओ अराम से रुके ये कीवर्स बोले जा रही है पर उसको सेंटेंस नहीं बना रही है ये मुझे कीवर्स दे रही है कर इस सेंटेंस बना के समझ लेजे तो तुम लोग भी एक्जाम में यही करोगे तो कॉपी चेक करने वाला बोलेगा अगले बार फिर एक्जाम देना देख लूँगा इसको क्या बोलना चाहिए सर कोई भी कमपनी अपने सबस्लिरी कमपनी की थूरू इन्वेस्टमेंट कमपनी की थूरू बाइबैक नहीं कर सकती है कोई भी ऐसी कमपनी जिसने मोनेटी डिफॉल्ट किया है वो भी बाइबैक नहीं कर सकती है यह जरूर है कि मोनेटी डिफॉल्ट को खतम हुए भी अगर तीन साल बीथ गए हैं तो कमनी बाइबेक कर सकती है और उसको बोलने दो तब मैंने कहां बोला भी बचा हुआ है भी तो राग बचा हुआ है है ना कॉंट्रोवर्सी नहीं कॉंट्रावेंशन यह तो अलगी कहानी पहुचा रही है विवाद करा रही है तो हाँ बोलो मुझे मजा नहीं आया तुम देखो अगर तुमको यह गिफ्ट चाहिए तो वो जो मेरा राग है ना उस राग में तुमें बोलना पड़ेगा मजा तो इसी में है भाई वो राग चाहिए मुझे है ना अब राग बोलो कि चार सेक्षण है और वो चार सेक्षण कौन से है वो राग में चाहिए मुझे क्या होगे एमोशन कहां रग दियो सुना हम कहीं यहां सारा एमोशन लओ सेक्षण 120 तो बोलता ही नियो मैं एरग रग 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 को बोलने तो हाँ, अब थोड़ा सा तो बात बना है, section 92, 123, 127, 129, यह न, चलिए, आईए, यो यो करते बें आओ, आचे हाँ जी, photographer, जल्दी, वो side करने के लिए सब को बोले हो, जाली दुरा, निकाल, निकाल हाट, आज़ा, चलो, आगे, आगे, त्वास आगे, ऐसे, तुम लोग, हाँ, दुनों, दुनों, आज़ा, यह, यह, आना चाहिए है, कि नहीं, आज़ा, यह, आज़ा, यह, बहुत सारे बच्चों ने D2H पर पूरा लिख दिया, यार, यह, देखो, कौन-कौन है, श्रिया, सिवारी, विर्ने, वर्मा, सनी, कुमार, बस, बागे, डीटेश बहुत बच्चा सम नहीं लिख रहा है, एक्जाम में तो लिखना ही पर एगा, चलेजी, अधे, दो केस लो आगे, केस लो मैं करता हूँ, थोरे दिर के बाद, पहले, मिस्लिनियस चीजे निकाल द अब ही तुरंज जो हमने पढ़ा, वो था कौन-कौन से ऐसी कंपनी है, जो बाइब एक नहीं कर सकती, यह है कि कौन-कौन से ऐसी सिक्यॉरिटी जिनका बाइब नहीं हो सकता, दोनों में दिफरेंस है, अब कैसे दिफरेंस है, इसका मतलब अब जो मैं बताने जा रहा टीक लगाया बुख बहुत बच्चों ने भी भी बुक नहिं लिया यार ने ओल्ड्स की भी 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 आ गई खल शिर्ञव लिया ये अच्छा मैंने दख़ा इतनी साथ ही गल मुझे लगा सब अच्छा चलो न्यूज़बस की बुक आगई है बस अच्छा चलो ए ओड़ से बुक का पाई जाएगी कल यह सिक्यॉरिटीज पर टिक मारो कर दिया चलो चार से क्यॉरिटीज जिनका बाइबएक नहीं हो सकता है पहला बोलो अच्छा चितने देन तक सीक्यॉरिटीज के लग प्सकार अनल करने कि पयोह उनका ट्रांसफर नहीं हो सकता प्रांसफर नियों सकता ध्यान से शंब मैंजİ नहीं हो सकताRIS नहीं сटो बुूपनिन थे कंपनी जो फिर से कंपनी को शेर ट्रांसफ़र ही ह हो तो जो शेर ट्रक सिवाक रपार रॉपनिक हो सकते तो भो यह उसमें बोचनलाल थे कुछा पाथंशा कि अग्रीन नहीं हो सकता ज्य के सो करण हो सकते तुम लोगो अभी तक में जितना तुम मेरे साथ पढ़े हो उसमें एक जागह तुम लॉकिन पढ़ चुके बोर तीन जगह पढ़ चुके वो त्रांफर उतने दिन तक नहीं हो सकता है जितने दिन तक वो लॉकिन में है इताँ नीड़ वीडियो मैं अंडी तो मेरे जब खतम हो जाएगा तब मैं ले पाऊंगो लेकिन जब तक लॉक इन में है जब शेयर ट्रांसफर ही नहीं हो सकते तो उसका भाइबैक भी नहीं हो सकता याद रहेगा कोई दिक्कत आगे बढ़ें चलीजी बी बोलो कि अपडलिफर शेयर ये सेक्षिन 68 लिए बार की अगया किया था पॉला था कि पार्ग पोली पेड़ विडप हो नहीं सकता, सिफ फुली पेड़ पीड़ का क्या हो सकता है भाइबैक पार्टली पेड़ में तो भी शेयर होल्डर का इला ही पैसा देना माकी है तो मैं कहां से मैं पैसा दूँगा उसको, आगे बढ़े हैं, तीसरा, Disputed Security Captain Abiance, अब बहुत बच्चों को Abiance ही नहीं मालूँ है, मैं बताता हूँ क्या होता है, इधर देखो, CS के एक्जाम में सुन लो तो तुम लोग के साथ होगा, जो होगा वो मैं बता दे रहा हूँ, 14-13 साल, जून दिसंबर 26 बार, तो 26 बार तो मैंने पढ़ा लिया बच्चों को, मुझे मालूम होगा क्या तुम्हारे साथ, मेरे साथ भी हुआ है, जब मैं CS का एक्जाम दे रहा था, तो जब question paper मुझे मिला, तो मुझे सब आता था, सब आता था, तभी ने CS बनाया, सब आता था, lock exam में, accounts account में तो नहीं आता था, ठीक है, lock exam में मुझे सब आता था, पर एक-दो question में मैं अटक जाता था, कैसे अटक ता सो सो, एक word ऐसा यूज कर लेंगे वो, तुमको इस word का मतलब भी पता नहीं होगा, अब word का मतलब पता नहीं है, तो बस मन में आते कोई बता देगी positive है की negative है, अगर negative बताए तो negative लिख दूँगा, positive हो तो positive, बस उसी word में तुमक जाओगे, इसलिए थोड़ा सा न, इसलिए बोलतो हो line by line पढ़ागो, जितना line by line पढ़ागो, जितना line by line पढ़ागो उतने नहीं words नजर आएंगे, और जितने words नहीं नजर आएंगे, उसका meaning ढूंडोगो, नहीं समझे, और ICSI बहुत ही शरीफ इस्टिचूट है, अपने module से बाहर क का सा सब कुछ समझ में रहा है, disputed security kept, aviance क्या है, तो aviance का मताब लिखो waiting, w-a-i-t-i-n-g, waiting, लिखा waiting, सुनो इतर देखो, इतर देखो, मैं buyback का offer लेकर आया, तुम लोग मेरे shareholder हो, मैं इनके पास गया, मैंने बोला share दो, कि हाँ हाँ मैं दूंगी, share देदी, इसको पैसा मैं देदिया, इनके पास गया, shareholder को दिखहू जरा, madam, यह, इनके पास गया, मैंने बोला share दोगी, यह यह share दोगी, मैं द्यान सुनेगा शेर दोगे तो यह बोला हाँ मैं दूंगा लेकिन उसी में उसके बगल बला तू कैसे दे सकता है यह शेर मेरा है आपस में दोनों शेर पर क्या हो गया जगर गया माल पी ठोड़ा है अब मैं कंपनी और कंपनी से बीच में गया दो तीन फपन मुझे भी दे दिया है यह अब एक बाह बताईए यह सेक्यॉरिटी क्या है इस्प्यूटेड मैं को क्या बोलूगा ए भाई पहले कोट में जाओ आप कंपनी से जो रवा कोट एंसी एल्टी एंसी एल्टी में जाओ पहले जगरा सुल जहा क्या हो कि दोनों में से सच में शेरोल्डर है कौन जो सच में निकलेगा मैं उसी के पास आओंगा इस जगरे में मैं तो नहीं आओंगा ने समझा आप तो ऐसी सिक्यॉरिटी जो किसमें चली गई है वेटिंग में पेंडिंग में पेंडिंग भी लिख लो अब पेंडिंग में चला गया अरे जब तक यह क्लियर नहीं होगा कि शेर है किसका मैं कैसे बाइबेक का उफट दूगा इनको इनको दूगा तो वह गुस्ता हो जाता उनको देने आता यह गुस्ता दोनों गुस्ता होगे मुझे पिड़ देता पकड़ तो इसलिए आद परो पर ग्यांपल कुछ मुझा इन लीन विंका मतलब पतला यह लियन है लियन का मतलब लिको जपथ जब अर्दू उर्द में जब अर्दू में जब अर्दूमें ज़ा अलग धनको से बीत आं जो सब्थ है हिंदी में लिखूँ जब और जब ऐसे ठीक लिखाना आजि कहां जब जब कहां बोलता है ऐसे डॉट लग जाता ने चाहता है तो जब जब तो जब तो जब होता है हद ये हाल है पूछा उससे है जिसको उर्दू आती हो यहा हिंदी बाला था है भाई जिसको उर्दू आती है वही बोलो पहले बताओ जब तो बाले में कौन सा ज़ चलेगा जब भला या नॉर्मल ज़ ज़ तो डॉट लगेगा ज़ की निचे ज़ट लगेगा तुम उर्दू जानती हो नाम क्या तुमारा नंदनी तुम उर्दू पढ़ी भी हो देख र लोग हैं क्लास में आए जो भी है अचे बताइए इधर देखो अगर कंपनी ने तुम्हारा शेर जब्त कर लिया है अब जब्त करने के सौ कारण हो सकते हैं तुमने कमनी का लोन नहीं चुकाया तो तो शेर अलेटी चब्त कमनी कर चुके तो जब्त की भी है तो उसा पेमे जब तक प्लेट छुटेगा नहीं वो ट्रांसफरेबल होगा नहीं अभी तो वो क्या है नॉन ट्रांसफरेबल अगला रिस्टिक्ट किया वा किसने कोट ने तो तीन चीज में टिक मारा वन टू थी टिक मार लो भाई जैसे जो अभी विजय माल्या के शेर्स हैं वो अभी कोट ने उसके उपर क्या लगा वैस्टे उसके शेर्स ट्रांसफर हो नहीं सकते याद रहेगा तो जब ट्रांसफर नहीं हो सकते तो बाई बैक भी नहीं हो सकता याद रहेगा चलो मुझे याद हो गए कौन-कौन से सिक्यॉर्टी का बाई बैक नहीं हो सकता पहला लौकि याद रहेगा, बस exam में एक अच्छा सा काम करना, question अगर हो पूछे तो check कर लेना कि company को prohibit करने वाला list पूछा है, या securities को prohibit करने वाला list पूछा है, बहुत बच्चा जल्दी में एकदम सक्तिमान बनके आता है, और पूछा कि which securities cannot be buyback, पूरा company का list लिखके आया, और बाहर ब exam exemption, और 60 में आने के बजाए आएगा 6, और लोग बोलेंगे 6, इसलिए exam में भी काम, काम का मतलब दिमाग शांत रखें, question को अच्छे से देखें, ठीक है, चलिए आगे बढ़ें, heading बो, ये क्या company लो में income tax पराने लगया, हम सुबह सुबह पढ़ें income tax, आज क्या पढ़े income tax में सुबह सुबह, अच्छा इंट्रो था अच्छा ठीक है, चलो इदर देखो, इदर देखो, हांजे, शांत, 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 एक question बूशता हूँ, उसवाब दो पहले, buyback जब होगा, तो फाइदा होता भी तुरूंद फाइदा हुआ था, अभी हमारा क्या example था cost of acquisition, मतलब cost price, बचपन भी इसे को cost price बोलते थे, नहीं बोलते थे CP, cost price क्या है, अभी कितना चला था शेरदाम, 7, 46, ये चला ना भी, मानलो अभी कोई बच्चा क्लास में बैठे-बैठे ख़ई दे ले, तो that becomes the cost price, रहे हुआ ना, चलिए, अगर buyback offer price, buyback offer price, क्या company ने दिय अच्छा था, अच्छा इसको मैं sell price क्या सकता हूँ, sell price ना, तुम company को इसी पर तो sell करोगे, ख़दे थे 7, 46 में, company को दो कितने में, 9, 50, 950, आप मुझे बताईए, अगर इस दोनों को मैं minus करू, cost of acquisition minus buyback price, तो 204 प्लस, तो ये 204 जो ये profit है गया, बोलनी निदा कोई, अगर इस 204 profit है, मैं बस एक question पुछना चाह रहा हूँ, क्या इस पर income tax लगेगा, जल्दी बोलो, ये जो 204 रुपे का profit हुआ है तुमको, क्या तुम पर income tax लगेगा इस 204 रुपे पर, तो बोली निदा कुछ, कितने लोगों को लग रहा है, किसर लगेगा income tax, कितने लोगों को लगेगा, मैं कितने लोगों को लगता है कि नहीं लगेगा, चिक है, कुछ लोग उदर है जो बोलना है नहीं लगेगा, इधर से भी कुछ बोला नहीं लगेगा, तो हाथ नीचे क्यों कर दिए, जो अकेला चला भई तो देश जिता है, अधर से भी कुछ बच्चे को लग रहा है, नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, अधर से एक बच्ची है और इधर से एक बच्चा कुछ ऐसे ही है, जो उस CSWT में हमारे यहां पड़ता था, जो CSWT सेम बैच का बच्चा सब है, हमारा दिमाग एक जैसा हो गया है, क्या आंसर है तुम लोगा, जोग्राफिकल, ग्रुपिज्म, सर्व हम सोनीपत से साथ में आते हम एक जैसा आंसर देंगे, सर्व हम रिवारी से साथ में आते हम एक जैसा आंसर देंगे, सर्व जीला गाजयाबाद के हम एक जैसा आंसर देंगे, क्या ऐसे आंसर होगा क्या, क्या अपना मैं आपको बता हूँ, शेर मार्केट से जो कमाई होती है, उसको बोलता है capital gain, क्या बोलता है, जैसे तुम अभी income tax शुरू की हो, उसमें कुछ दिन के बाद, 10-15 दिन के बाद, उसमें 5 head शुरू होगा, उसमें इसे salary आएगा, PGBP आएगा, house property आएगा, ऐसे ही एक आएगा capital gain तो सुनिए, capital, share market में जो पैसा invest करते है, that becomes the capital, share capital, capital, और capital पे gain होगा, that becomes the capital gain tax, simple है नहीं, तो capital gain हुआ नहीं है, capital gain निकाला कैसे तुमने, sir, cost price minus sell price, cost price minus sell price, sell price क्या है, buyback price, cost price क्या है, cost of acquisition, sir, जब इसको minus करते हैं, तो हमें gain पता चलता है, और जो gain है, that will be chargeability, to income tax by the name of capital gain, तेक है, अच्छा, कुछ बच्चा अभी मेरे पर शक कर रहा है, मैं कुछ बच्चों का चहरा देख रहा हूँ, ऐसे इसलिए देख रहा है, कि कहा, sir, अभी आप जब पढ़ा रहते हैं, buyback के फाइदे, तो आपने बोला था, tax बच जाएगा, आपने देखा न है, कंपनी को नहीं लग रहा है, नहीं समझ में आए लोको, तुमको यहां तो होगा, dividend distribution tax कंपनी पर लगता है, कंपनी टेक्स काट के पैसा भेजती है, पर यहां तो पूरा पैसा भेजेगी, अब आपको गेन हो रहा है, तो फिर आप अपने income tax दो के नहीं, simple सा बात है, clear ह तो यहां तो यहां, income tax लगे, 204 रुपे के profit पर क्या लगे है, capital gain tax, तुम परो तो उसमें लिखा है, capital gain tax लगेगा, capital gain tax लगेगा, कौन section, section 72 दिखा रहा है, 40, 40, 46, चलो, capital gain tax, under section बो, 46 A of income tax act, यह रहा, आपको देना पर है, कैसे निकालेंगे capital gain tax, पहले निकालेंगे capital gain, capital gain कैसे निकालोगे, रुख जाओ, step 1 में पहले क्या निकालोगे, cost of acquisition, step 2 में क्या निकालोगे, buyback, और उसको minus कर दोगे, step 3 में, step 3 में क्या करेंगे, minus, minus करते, step 4 में क्या निकल जाएग capital gain, और step 5 में क्या लगा दोगे, capital gain tax, simple है, याद रहेगा, जल्दी से इसको उतारो, जरहा मैं देखू, तुम कितने घटिया अंडर्राइटिंग उतार रहे हो, ये अंडर्राइटिंग समझ में नहीं आ रहा है, step by step उतारना तुम लोग, तो buyback पर tax लगेगा, capital gain tax, step by step उतारना, step 1, step 2, step 3, step 4, step 5, तुम लोग step बोलते हों नहीं, मैं step बोल देता हूँ, इस्टाइल तो सब का होना चाहिए, चली अटाओं, मजाग था, मजाग था, पहला मजाग आ चाहिए, ये fool किस बात की गवाही दे रहा है, establishment की, जो नहीं आया है उसको वो चिढ़ा रहा है, रोज है, पहले ही बताओ, ये रोज है, ये मालक क्या चीज़ का लगा है, अचे गेंदा को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, मेरी गोल, तो मेरी गोल बिस्किट का है नहीं ये, तुम लोगों फूल में सिर्फ रोज ही नजर आता है, इस बार साटरेडियो को शाम में मजा आया था पढ़ने में, जो पढ़ा था उसको तो मजा आया ही होगा, चलो कमसे कम एक प्रेशर कम हो गय je, कि एक चेप्टर तो अराम से शान्ति से निकल गया, प्रैमिर है, तो क्या है एक सब्ता में एक दीन एक घंड़े ली ओ गएक हो गया, कमसे कम टारिम से कोर से कंभिट हो जाएगा, क्या है step 3 में minus कर रहे हैं बस step 3 में दोनों में से क्या कर देना minus minus करते क्या निकल जागा step 4 में capital gain और उस पर क्या लगा देना capital gain tax income tax अक में पढ़ोगे तुम लो रात में लोगा अभी रुको third, गर्मी आने दुसरा गर्मी आते मैं active होने लगता हूं ठर्न में तो भी मारी रहता हूं जाए तर चले हटाऊं मजाया हटा रहा हूं तो capital gain tax लगेगा यह ना चले जी कौन सा section लगेगा 46A और 48 46A read with 48 यह सब तुम जब capital gain chapter पर होगे न उसमें यह सारे sections आएंगे तुम लोग वहाँ पढ़ना आगे बढ़े चले अगला question है stamp duty लगेगा पहले तुम्हें stamp duty वारे मालूम नहीं अभी JGL में तुमको एक chapter पढ़ाऊंगा मैं उसका नाम होगा Indian stamp act क्या नाम होगा Indian stamp act ठीक है यह color कहा white कहा चला गया भई चलो अब सुनो इधर देखो क्या पढ़ाऊंगा तुम लोग को Indian stamp act है ना उसको आने दो था पढ़ाता हूँ आओ जल्दी आओ इतना important concept पढ़ाने वाला हो बीच में कोई चला जाएगा तुसका रह नहीं जाएगा तुम लोग घर से सब कुछ कर करके आया करो समझे ना का सरी तो natural call है मतलब जाया करो लेकिन थो घंटा तो तो कम सेम ठहरा करो या तुम लोग तो बर्दास नहीं कर पाते हो थोरा साबी पढ़ाई को प्रायरोटी दो यह बहुत important है natural call को छोड़िया, ICSI call को समझे देखे है, चले इधर देखे, हाँजी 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 पानी girl देख इधर दो जितना पढ़ नहीं रही होतना तो पानी भी रही हो समय से यह ले section 48 चले इधर देखे, हाँजी शांती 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 इधर देखो अब मैं क्या बताने जा रहा हूँ पहले Indian stamp अग तुम लोग नहीं पढ़ा भी पढ़ोगे मेरे से जय जय मैं पढ़ाऊंगा मैं है न, शांती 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 actually stamp duty एक tax है stamp duty is a tax तुम लोग को महा अच्छे से पढ़ाऊंगा अभी हलका सा बता जे नो stamp duty is a tax यह भी एक tax है पर यह tax किसकी उपर लगता है तो यह लगता है on execution of instrument भारत में आप अगर instrument execute करेंगे instrument execute करेंगे attribute करेंगा instrument का मतलब हर वो document जिससे किसी भी right ya liabilities परचर हो कोई बी ऐसा document जिससे क्या affect होता हो किसी भी person का right ya liabilities right ya liabilities तोsta document से बन जता है instrument और इस्टुमेंट को आप execute करोगे तो आपको stamp duty नाम का tax देना पड़ेगा इसे आपने देखा होगा सुने इस्टुमेंट को मतलब इसे sale deed अब sale deed एक document होता है लेकिन उससे समान बेचा जाता है चीजे बेची जाती है जो खरिता उसका right create हो जाता है जो बेच देता है जो बे तो वो बन जाता है इस्टुमेंट और जब भी आप इस्टुमेंट execute का मतलब sign करोगे तो you have to pay the stamp duty सुने यह दर देखें देखें प्लेस प्लेस you have to pay the stamp duty अब stamp duty कैसे पे करते हैं तुमने देखा होगा यह जेतनी भी document का नाम मैंने बोला sale deed mortgage deed power of attorney सब बनता है stamp paper पे तो stamp paper अब यह दो सरकार को तो सरकार को tax मिल गया… मालें 100 रुपे के 100 रुपे के 100 रुप पे का stamp paper आपको आपको 10 रुपे का चागो सुने का होता है progress if 10 रुपे हशा होता है तो आपको दस पैसे का paix खःने के लिए 100 रुपे देना पर रहा है तो बangक की पैसा जो तुमने क्या दिया, टैक्स ही तो दिया, तो स्टैम्ड डूटी नतिंग, इस इस काइंड ओफ टैक्स, ये टैक्स आप तब देते हैं, जब आप इस्टूमेंट एक्जेक्उट करते हैं, अब मैं आप से यह पूछ रहा हूं, कि यह जो बाइबेक होता है, तुम थो बाइबेक के प्रोसे इसको देखो, मुझे बताओ, क्या इसमें इस्टूमेंट कहीं involved है क्या, अगर इस्टूमेंट involved होगा, तो फिर इस्टाम डूटी लगेगा, लेकिन इस्टूमेंट अगर नहीं होगा, तो फिर इस्टाम डूटी नहीं लगेगा, देखो, मेरे ही से question पूछ लिया, काम करो तो सरसे पुछलो एक बात याद अखिएगा शेयर्स भी इस्टुमेंट होता है पर जब कंपनी शेयर्स सर्टीफिकेट इशू करती है तो कंपनी और लेडी स्टाम जूटी पे कर चुकी होती है अब यहां पे शेयर वापस कंपनी के पास आ रहा है अब यह जब वापस आ र प्राम बैक नहीं परोगे क्या तो जब परोगे तो आप पराऊंगा ही है अटाओ इसको बच्छे को बहुत बुरा लग यह नुन्नु मन्नु सब को लो उतार लो ऐसा ऐसा इसा इंपरेशन देता है उतार ने ने यह यह जा उतारो अब उतार लो ना प्रहा कि मैं ज्याज प्रहा रहा हूं यहां पर उतार लिया अटाओं अरो अब आओ लेट मुझे क्या है रात आठ बजे मैं तो खतम करा के छोड़ूंगा आज बहुत मौच कर लिया तुम लोग ने छे फरवरी को जो तुमारे ठुमके देखा है ना मैंने अब मैं देखो डीजे पर जो डांस के हो तुम लोग मैं तो भाग गया था मैं भाग गया था मालूँ मैं बोला की भाई अब ऑपन डांस हो रहा है मैंने टीचर्स को लिया भागा यहां से मैंने कहीं मुझे खेच लेगा मुझे मालूम ता उसके बाद मैं तो यूटूब लाइप पर तुम लोगों को देख नहीं बाइधा था कैसे भी डांस कर रहा कोई उन्हों को डांस पेख लेने तो पागल हो जाए है ना बैठ को यहां बैठा हुआ डांस कर रहा है बैठे बैठे का पर सबसे अच्छा माहल उस समय था सबसे अच्छा लोगों ने मुझे बताया कि जब मैं ऊपर चढ़ा स्टेज पे चर गया मुझे छोड दिया और उसके बाद यहाँ यहाँ नहीं हर तरफ होने स्टार्ट हो गया वह सबसे अच्छा पल्ट था उसमें जो वीडियो को थो अच्छे से काटना चाहिए वह बनाना चाहिए वह बहुत बड़िया वीडियो था वह शुरू से दिखान कि उसको इडिट करके देना तो मैं लगाओंगा अपने स्टेटस पर है ना चले ये उतार लिया तुम लोग ने हाँ सुनो अब मैं तुम लोगो जाड़ा तंग नहीं करता तुम यहां से लेकि यहां तक पढ़ जाओ अब तुम मुझे जबाब दो कि सुनो सुनो बाइबेक नहीं हुआ तो इस टांप डूटी नहीं लगेगा तुमको पढ़ के बताना है कि इस्ट्रुमेंट है या नहीं पूरा पड़ो पूरा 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 अब क्या अकल तक पढ़ोगे पढ़ लिया अब सुनो जरा तो आंसर इस नू यह तो तुमने पढ़ा होगा इधर देखे इधर देखे भाई उनकी बैनों इधर देखो सुनो मैंने इनको ओफर किया ओफर किया लेटर ओफ ओफर वो ते मारत एक लेटर है तो वो इस्ट्र अब लिटी लगेगा नहीं इसने मुझे शेर हात में थमा दिया हात में थमाने के बाद अगर मैं अपने नाम पर रजिस्टर करता न तो आए शेर ट्रांफर फॉर्म आता जो की इस्टूमेंट है लेगिन यहां कोई शेर ट्रांफर डीड हुआ नहीं चुकि मैं तो लेग देखो दिखा ला रेजिस्ट्रेशन आप सस्य ट्रांसफर मतल secular लिखो लोट नो शेर ट्रांसपर डिड लिखा no share transfer deed अगर share transfer deed होता तो तो फिर stamp duty लगता लेकिन यहाँ पर कोई share transfer deed execute हुआ नहीं तो जब deed नहीं है तो कहाँ से instrument instrument नहीं तो no stamp duty और नहीं इसको क्या माना गया release माना गया release भी इसको नहीं माना जाता है actually release भी माना जाएगा अभी तुमनों अगर हलका सा कभी CS professional में ड्राफ्टिंग परहा रहा हूँ सुभा सुभा उसमें मैं कल परहा रहा था give deed तो give deed में release deed परहा रहा हूँ अगर तुमकों release के बारे में जादा जाना है CS professional में परहाता हूँ तो तुम कल बढ़ा वीडियो देख सकते हो कल परहा रहा था और CS professional में परहा रहा था give deed उसमें में release के बारे में सारा कहानी बता है release का मतलब होता है अपना छोड़ देना त्याग देना त्याग रहा है वो की पैसा लिगे दे रहा है तो इस वो release बोलोगे तुम तो ना ये share transfer है ना ये release है मतलब इन टोटल इंडियन stamp rat लगने के वज़े से लगने के लिए जिन जिन instrument की जरूरती उसमें से कोई भी instrument यहाँ पर execute हुआ नहीं जिस वज़े से यहाँ पर stamp duty लगेगा नहीं याद रहेगा चलिए जी इसके बाद अरे और procedure आ रहा है पर फिछे एक ची छूट गया था case law ये case law कराना है न मुझे चलो भाई इस दो case law को जल्दी जल्दी पढ़ जाओ उसके बाद break होगा break के बाद क्या start होगा procedure procedure लंबा चलेगा जो नहीं पर रहा हो बेपूफ है पढ़ लिया जो पढ़ा है उसको समझ में आगा जो नहीं पढ़ा हो तो बेपूफ है हाँ जी पढ़ लिया अब जरह ध्यान से सुनों मैं पूरी कहानी बताने जा रहा हूँ ठीक है रहा है और लास्ट में मैं केस का नम कोन है गुरुमी सिंह versus polymers लिमिटेट और कोन है union of India verses edy इस्टराइट वी डॉट है देखो तो इस लिखने का तरीका सिखलो हम लोग वाले लोग हैं चलिए अब सुनो एक कहानी बोलना हूं उसको अच्छे से समाझना एक दिन क्या होता है कि मैं जिस कंपनी का कंपनी सेकेटरी हूं उस कंपनी का डिरेक्टर जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, ये छे डारिक्टर हैं। ये छे डारिक्टरे मुझे बुलाते हैं, बोलता है कम्झी सेकेटर इदर prowad की जा एगा एक गया है बढ़ा है है? और इन लोगों ने घेरा बना लिया अब बीच ने मुझे ख़डा कर दी और इन्हों ने बोला डिरेक्टर्स ने मुझे कि कमपनी सेकर्टरी साब मैं देख रहा हूं बैलेंशीट प्रॉफिट लॉज सेका है लाइबरेटी काफी बढ़ गई है कमपनी सेकर्टरी मैं अब बना रहा हूं मुझे अपने बोला गई के सामने परजेंट करना है कि कमपनी का कपिटल अगर बढ़ गया है तो सो कैसे कैसे reduce किया जा सकता है तो मेरा heading क्या होगा reducing, reduction word ना बोलके मैं बोल देता हूँ reducing the capital reducing the capital यह सब project बना रहा हूँ project बना के फिर मैं boardroom में गया हर boardroom में, हर board meeting के boardroom में projector लगावा होता है सबी boardroom देखे हो आस तो जहां board directors बैठते है इसम गोल टेबल होता है सबके सामने mic लगा होता है और सामने projector होता है तुम लोग ठीक से देखे नहीं I see ऐसा है moto song जो daily चलाता हूँ उसमें देखे होगे जहां president बैठ के discussion कर रहा है उसके पीछे projector लगावा कॉम कुछ नहीं देखते है देखा है आज फिर से moto song चलाऊँगा तो देखा you see what you want to see प्रोजेक्टर पर मैं प्रजेंट कर रहा हूँ ये ये छे डिरेक्टर्स बैठे में अब डेक्टर्स को समझा रहा हूँ कि dear directors मैं आपको बताऊँ capital reduce करने के चार मोड मेरे नजर में है पूरे कंपनी लोग के scan किया कितने मोड नजर आए चार चुकि सारे कर सारे डिरेक्टर्स लेडीज है तो साहिबा साहब थोरी बोलेंगे है directors साहिबा मैं आपके सामने प्रस्तूत करता हूँ प्रजेंट करता हूँ कौन-कौन से मोड है उसके legal compliance क्या क्या है यही company security को करना होता चलेजी सेक्षन बताना कौन-कौन सेक्षन उस case law में आया था 66 आया था तो एक काम करूँ नुमेरिकल लेके चलूँ 66 फिर 68 फिर ऐसे परे 66 आया था देखो तो मैं उनको बोलता हूँ मैं 66 एक सेक्षन है क्या है सेक्षन नुमर 66 है मैं इसके अंदर होता है reduction of share capital परहा चुका हूँ तुम लोगो इसके अंदर क्या होता मैं reduction of share capital जो बच्चा पढ़ा वो उसको मालूम है जो नहीं पढ़ा वो पढ़ लेगा तो मालूम चल जाएगा मैं reduction के तीन तरीके होते है यहाद होगा तुम लोग पढ़ाया था reduction के तीन तरीके थे मैं extinguishing था, paying off था और writing off था मैं अगर आप section 66 का इस्तमाल करोगे तो उस case में आपको SR पास करना पढ़ेगा मैं और NCLT का भी approval लेना पढ़ेगा भूल गए हो शायद तुम लोग और उसमें था कि article of association में भी authorization होना चाहिए तो मैं यह एक तरीका है ठीक मैं बोलके रुका इन 6 में से एक-दो डेक्टर बनमास है और बता मैंने का ठीक है मैंने अंदर-अंदर सोचा कि तेरा बोली है जेल तो भिजबा के छोड़ूँगा है ना चलिए दूसरा मैं मैं आपके सामने प्रास्तूत है दूसरा route भी है मैंने पास मैं section 68 का इस्तेमाल कर सकते हैं और मैं उसमें buyback कर सकते हैं क्या कर सकते हैं मैं? buyback buyback के लिए मैं आपको बता दूँ मैं यह भी route है पर इस route में खामिया है मैं 25% से जादा buyback नहीं कर पाएंगी तो मैंने capital जादा reduce नहीं हो पाएगा 25% तक ही हो पाएगा और बता जो ठीक है और बताता हूँ मैं मैं एक section है बताओ कौन सा section है 230 से 232 है मैं 30 कोई बात नहीं मैं 230 से 240 लोगे क्या कर लोगे तुम लोगे मेरा actually 230 से 240 compromise arrangement merger amalgamation पर है वो मैं तुम लोगों पढ़ाऊँगा एक chapter है तुम लोगों का ऐसे professional में वो ज़्यादा है मैं इसके अंदर हम लोग scheme बनाते हैं scheme of compromise oblique arrangement सुन लो अपी बात नहीं बात नहीं क्या लिखाया है क्या लिखाया है C obligate compromise, oblique, arrangement मैं इस बनाया जाता है और इस हम माह अणने के अंदर क्या कर सकते हैं मतलडव मतलडव घटा ले बताऊं को AOA plus special special resolution होता है मैं यह बहंकर special resolution होता है है ना अब मैं बताओंगा कहाँ जब हो chapter पढ़ाओंगा तो कि इसको special special resolution क्यों गहते हैं और plus मैं NCLT का बहंकर approval चाहिए यह बड़ा लंबा चौरा काम है यह करने में लबद मैं 2,5 मैंने 3 मैंने 6 मैंने का टाइम लगे और बता मैंने का मैं में एक और section भी है पता कौन है 2,42 है मैं इसमें हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे मैं इसमें NCLT C.U. Moto Action लेता है अगर उसको लगता है कि कंपनी में operation mismanagement चला है मतलब minority को दबाया जा रहा है majority powerful हो गया है minority के साथ बुरा कर रहा है तो उसमें क्या क्या आता है कि majority के shares खरिदवा दिया जाता है companies और फार के फिकवा दिया जाता है जिसे majority की holding कम हो जाती है और वो ज़्यादा powerful रहता नहीं है तो इसमें company थोड़ी खुद कहेगी मेरा कर लो ऐसे यह तो कौन करेगा NCLT तो यहाँ NCLT order pass करता है NCLT order pass करता है to purchase share from बो from majority क्यों majority to prevent operation and mismanagement चिंता मत करो operation mismanagement पे एक chapter है भरपूर chapter है चिंता नहीं करना है इन सारे section के अपने-पने chapters मैं वहाँ पढ़ा हूँ मैं बस यह समझाना चाह रहा था अब उदर से फिर एक बोली और बता मैंने का बहुत हो गए अब बहुत हो गए अपने मन से थोड़ी बता दूँगा company's act में इतना ही है बस चार route है कितने route हैं? चार रुख जाएगा इन चारों में capital reduce हो रहा है चारों का तरीका अलग है चारों का purpose अलग है पर चारों में capital तो reduce हो रहा है बस उदर में बहुत है अभी चारों में से तुम 66 खुब जानते हो 68 खुब जानते हो 230 से 240 तुम पढ़े नहीं पढ़ाऊंगा इसलिए इस पर question नहीं लूँगा अभी 242 अभी पढ़े नहीं हो पढ़ाऊंगा तो उस पर भी मैं question नहीं लूँगा चुकि उसका question लेने का मतलब उच आप पढ़ाने जैसा हो जागा तो बस आप ये समझो कि capital को reduce करने के चार्ट टिकनिक अवेलेबल हैं कहां कम नहीं सकती अब मैं ये बोला हूँ कि अगर मैंने 66 इस्तमाल किया तो क्या ये बाकी तीन बीच में घुसेगा कि capital reduce हो रहा तो मैं भी घुसूंगा बीच में जैसे मैं 68 इस्तमाल कर रहा हूँ तो 66 बीच में घुसेगा capital reduce हो रहा आँ मैं आऊँगा यल्दी बताइए मैं ये बुलना चाहरा हूँ कि क्या ये चारो independent route है या चारो एक दूसरे में मर्ज होंगे अगर आप पढ़े होंगे case law उस case law का यही decision है ये चारो independent route है और आप जिस route को पकड़ोगे सिभ उन्ही को comply करना है बाकी route को comply करने की जुरुरत नहीं है अगर अपने उसमें language पढ़ा होगा तो यही लिखा हूँ है इन्होंने बोला कि section 68 आने के बाद आप सोचेंगे 66 खतम हो गया ऐसा नहीं 66 भी आज भी चला है उसका अपना route है अगर आप 66 के route से जाते हैं तो 68 बीच में नहीं आगा अगर 68 के route से जाते हैं तो इन्डीपेंडेंडेंट रूट है आप जो भी रूट तैक करोगे रूट चूज करोगे सिर्फ उसी रूट के section को comply करना है बाकी section बीच में आपको परिशान करने नहीं आएगा अगर आप बाइबेक कर रहे हैं तो सिर्फ 68 बी आरे साथ से काम चल लागा 66 बीच में एंट्री मारेगा नहीं अगर आप 66 कर रहे हैं तो 66 को सिर्फ मानिये 68 बीच में एंट्री मारेगा नहीं यह चारो independent route है चारो के अपने अलग लग purpose है 66 का purpose अलग है 68 का purpose अलग है 230-240 compromise arrangement merger amalgamation इसका purpose अलग है और 242 का purpose अलग है to prevent the operation and mismanagement वह अलग बात है कि तो दोनों सेम थोड़ी हो जाएगा सही बोलाँ कि ने बोलाँ अब दोनों में लू-लू लगावा बताई आलू लू भालू लू तो क्या तो दोनों एक हो गया क्लियर है क्लियर है बस यह लिखावा जल्दी उतार लो से इसी बहाने मैंने तुमको यह भी सिखा दिया कि पूरे company law में capital कितने तरीके से reduce हो सकता है चार हाँ क्या 61 भी कर सकते है क्यों नहीं कर सकते है पर 61 का main target आपको याद है उसका share capital घटाना नहीं था आपको यादवोगा 61 लगता है subscribe से पहले बूल गए तुम लोग हाँ याद है 61 वो share subscribe होने से पहले लगता है बाद में नहीं बाद में तो 66 लगता है चलिए हटाओं लख लिया तुम लोग ने scheme of compromise oblique arrangement C oblique A गलती से भी chartered account मुझ से निकला तो फिर समझ लेना तुम लोग C oblique A का मतलग compromise oblique arrangement किसी मेरे स्टाफ ने एक वीडियो बोला मुझे बनाने के लिए का आज कल बड़ा ट्रेंडिंग है वीडियो और वीडियो आप पर सूट करता है पता नहीं तुम लोग जाता जानते होगे कि उसमें किसी को धक्का मारके निकाला जाता है उससे पूछता है कि धक्का क्यों क्यों करता मयस्की स्सजर के स्सेर किया था था कि यहा था इसा है कि है कि मैं लिंक बेजोगे तुम लोग के उसी में बनाऊ एक वीडियो तुम दैलों मbilियो त्यार होगा ऐसे लिए थखका कहने के लिए तैरहाज्ञ ठीक है तो बहुत जोड़ से दखका मारूँ है आचा तो बनाओं बुलो आचा थीक है आज कल ये और फीटियो भी चल दा मैं देख रहा हूं इस्टाग्राम पर कि टीचर पढ़ा रहे होते हैं और एक टीचर कुछ बोलते बोलते नहीं है लेकि उसमें गाना कुछ आता है उदर से फिर होई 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 करने बच्चा सब क मुझे और्स करना परें हैं चैसे कि अधर अ address करना परया थालहीं पतल्Add कमढा तो मुझे कियों करना परेंगा अच्छा हां तो मुझे आइस ऐसे करणा पर ये नहीं है बतली कमरिया है भी मेरी क्या बात कर रहा है तुम लोग पतली कमरिया आपकी आई गए है डेही मैंने इखाए टीचर दांस दो नहीं करता है सिप दिखा देता उसको ऐसे हो जाता है कि एक स्टेप करना पड़ता है अच्छा और मैं ये काम ने पतली कि मर्या करूंगा अच्छा है पता नहीं वह बला ठीक है वो कि सीए का नाम ले लिया तो मैंने उसको उठाकर फेक दिया बार अई बात भी सही है न मेरे कोचिंग में सीए का नाम लिया तो उठाकर बाल पर घजिट के अच्छा ये कॉंसेप्ट है अच्छा चलो खैर मजा कर रहा है हो गया लिग लिग लिए उनको ले ठीक है तो आज शाम में बनाते हैं उसका है इस महाने दो तिन को पीट भी दूँंगा ये यूटूब पे डलता है इस्टागराम पे डल जाएगा वीडियो बन गया तो फिर उसमें गाना कहा सा आएगा या म्यूजिक कहा सा आएगा तो मुझे कुछ नहीं पता यार स्नैपचाट पर आना पड़ेगा लग रहा है कितने दिन से बोल ला हूँ मैं स्नैपचाट पर आएगा तो मैं ने से जूट जाना ठीक है अ तुम लोग फिर मैं अभी अपना स्नैप बनाऊंगा में स्नैप से बहुत सारी हैं उस पर स्नैपचाट पर तो मैं भी देख पाऊंगा मुझे पता ही नहीं कि तुम लोग क्या कर रहा हो में साथ नहीं तुम में घुज के देख लूँगा मैं अच्छा भेजेंगे ता जार्ट उतर गया है आगे बढ़ा हूं चलिए जी अब जरा केस देखिए आप केस में क्या लिखा हुआ है ये तो खैर पढ़ा दिया था तुम लोगो यह पढ़ा दिया था इसके बाद जरा बता ही अब क्या रहा है बाई बैट कहाँ प्रोशीजर में सबसे पहले कौनसा मैथट आ रहा है कैंडर मैथट आ गया और तुम अगर देखोगे तो यह कंपणी जो ला रही थी यह वी किससे ला रही थी कहा लिखाओ tender method यह tender offer और आज क्या पराने बॉलाओ तुम लोगो tender offer तो आज पूरा method पराऊंगा step by step तो मुझे लगता है बिच में ब्रेक दे देना अच्छी एक बच के पंदर मिनिट हुआ है बीस मिनिट का ब्रेक रहेगा जी चलो 25 मिनिट का एक बच के 15 मिनिट हुआ है इसमें मैं 20 मिनिट जोड़ूँगा कितना हुआ है वन बच के 35 मिनिट वन बच के 35 मिनिट में वापस मिलेंगे यह ब्रेक स्टार्ट नौ उसके बाद प्रोसीजर जिन बचों की फर्स क्लास एक बार मेरे से मिलिए